नमस्कार दोस्तों, pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने सप्तपर्णी का वृक्ष लेकर आया हूँ और इस वृक्ष के फ़ायदे के बारे में भी बताऊंगा। इससे पहले हम इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। तो दोस्तों, इस वृक्ष के सात पत्ते एक ही समूह में एक साथ लगे होते हैं, इसलिए इसे साप्तपर्णी कहते हैं। तो मैं आपको सात पत्ता एक ही जगह लगा हुआ दिखा रहा हूँ। ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसमें कहीं कहीं नौ भी लगे हुए हैं। तो दोस्तों देख लीजिए, पहचान लीजिए। यह भी एक आयुर्वेदिक औषधि गुणों से भरा हुआ पौधा है, वृक्ष है। तो दोस्तों इसका मैं आपको पहचान दिखा रहा हूँ। तो पत्ता तो आप देख लिए, अब मैं आपको फूल दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये सप्तपर्णी का फूल है, पहचान लीजिए, देख लीजिए, फूल भी गुच्छों में लगे हुए हैं। तो दोस्तों आप लोग ठीक से पहचान लीजिए, सातपर्णी का फूल मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, बड़ा करके दिखा रहा हूँ, फिर छोटा भी कर दे रहा हूँ। ये देखिए, इसे सप सप्तपर्णी का फूल कहते हैं। तो दोस्तों पहचान लीजिए, ये सप्तपर्णी का फूल है और पत्ता। और दोस्तों मैं आपको ये सात पत्तों का जो समूह है, एक ही सर्कल में सात पत्ते लगे हुए हैं, वो पत्ता मैं आपको दिखा रहा हूँ, गिन लीजिए। ये देखिए। हाँ तो मेरे दोस्तों, और देखिए, ये पौधे की ऊंचाई करीबन पंद्रह से बीस फुट तक है। यह वृक्ष बन चुका है, पहले तो पौधा था। हाँ तो दोस्तों मैं और कुछ आपको दिखाना चाहता हूँ। ये जो सातपर्णी का पत्ता है, इस पत्ते के बीच में डंठल होता है, यहीं से नया पौधा निकलता है। वो पौधा भी मैं आपको दिखाता हूँ जो यहाँ से यहाँ से बढ़ेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, पहचान लीजिए। ये देखिए, ये बढ़ता हुआ है, फूल के जैसा दिखने वाला ये पत्ता, और यहाँ से ये नया पौधा निकला हुआ है। ये देखिए, जो मैंने अभी वहाँ आपको दिखाया कि सात पत्तों के बीच में से डंठल निकलता है। तो और मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस पत्ते को तोड़ने के बाद देखिए इस तरह से दूध भी निकलता है। ये देखिए, पहचान लीजिए। तो दोस्तों आप लोग कायदे से इस पौधे को, इस वृक्ष को पहचान लीजिए। अभी तो ये वृक्ष नहीं बना है, पौधा ही है, छोटा सा है, पहचान लीजिए दोस्तों।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस वृक्ष के साथ पत्ते एक ही समूह में एक साथ लगे होते हैं, इसलिए इसे सप्तपर्णी कहते हैं और फूल फली भी गुच्छों में ही लगते हैं। और इसके फूल अक्टूबर के महीने में खिलते हैं और यह महीना अक्टूबर का ही है। तो दोस्तों, इस वृक्ष को बाग बगीचे या सड़क के किनारे गार्डनों में सुंदरता के लिए लगाया जाता है। यह दिखने में बहुत सुंदर मनमोहक लगता है और इसके फूलों की खुशबू बहुत ही मनभावन होता है और काफ़ी छायादार यह वृक्ष होता है। तो दोस्तों, मैंने आपको ये बताया कि यह वृक्ष काफ़ी छायादार होता है तो मैं इसका छाया भी आपको दिखाता हूँ। अगर यह पेड़ के नीचे कोई आराम करना चाहे तो आराम कर सकता है। यह काफ़ी गोल मटोल छायादार ही वृक्ष होता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इस वृक्ष को पहचान लिया होगा। तो अब मैं आपको सप्तपर्णी का नाम अलग अलग भाषाओं में अलग अलग राष्ट्र में किस नामों से जाना जाता है वो मैं आपको बता देता हूँ। संस्कृत नाम तो आपने सुन लिया है, सप्तपर्णी है। हिंदी में इसे सतौना या सात पत्र के नाम से जानते हैं, मगर अलग अलग भाषाओं में इसे अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। सप्तपर्णी को मराठी और गुजराती में सातवन कहते हैं और अंग्रेजी में डीटा पार्क कहते हैं और इसका लैटिन तथा वनस्पति नाम अल स्टोनिया स्कोलरिस कहते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप इस वृक्ष को पहचान चुके होंगे। तो आओ अब हम आगे फायदे की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों, इसकी छाल बहुत ही कड़वी होती है। इसके छाल का काढ़ा रक्त दोष विषनाशक होता है, इसलिए कोढ़ रोग में इसके छाल के काढ़े से नहाया जाता है तो कोढ़ रोग बिल्कुल ठीक हो जाता है। यह सड़े गले घाव को भरने में बहुत ही उत्तमकारी औषधि है। आयुर्वेद के अनुसार यह कड़ू, तिक्त, विषहरी, उष्ण अग्नि को बढ़ाने वाली वृक्ष माना जाता है। यह वातावरण में उड़ने वाले कीट कीटों कीड़ों को या संक्रमण को बहुत जल्दी नाश करने वाला पौधा है, इसलिए इसे ज़्यादा करके गार्डन में या फिर सड़क के किनारे वातावरण को साफ करने के लिए लगाया जाता है। तो दोस्तों, जितना फ़ायदा इस पौधे में है, फ़ायदा के साथ कुछ नुकसान भी है। यह पौधा थोड़ा विषैला होता है, इसीलिए हवा के अंदर फैलने वाले संक्रमण वायरस को यह कंट्रोल करता है और कीटाणुओं को नाश करने वाला यह पौधा है, इसीलिए इसे गार्डन में लगाया जाता है हवा को शुद्ध करने के लिए। और दोस्तों, मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि इसके पत्तों का काढ़ा जल्दी न उतरने वाले बुखार में इस्तेमाल किया जाता है। इस वृक्ष में बहुत सारे फ़ायदा और नुकसान भी है।
तो दोस्तों, मैंने आपको ये बताया कि यह पौधा विषनाशक, कीटनाशक है, संक्रमण, बैक्टीरिया, वायरस को नाश करता है, नष्ट करता है, तो यानी जीवनाशक है। तो इसी तरीके से हमारा शरीर भी एक जीवधारी है, हमें भी यह थोड़ा बहुत नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए इस पौधे के पास ज़्यादा करीब या ज़्यादा समय तक नहीं रहना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों, मेरी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपको सुनने में कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल pahadi ayurvedic को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर दोस्तों हम दूसरे वीडियो में मिलेंगे। नमस्कार।